यारे हमिरे को पहले जानना चाहेंगे अब आपरे सकते हैं इसमें यह हमारा मल्टी मेटर है यह हमारा क्रॉप्स कि इसमें इसमिटी मीटर को उंपे ले जानना चाहेंगे सनिए कदोनों में उसके बाद हमारा resistance मेजर करने के लिए और continuity मेजर करने का यहां पर parameter है उसके यहां से हम Capacitance मेजर कर सकते हैं और यह हमारे AC के parameters हैं यहां पर हम लोग आपर चाहेंगे पहले कि यह कैसे काम करता है तो जैसे हम अगारे सब्सक्राइब हमको small quantity a.c.m. आपर यह हमारा forward bus diode ने हम लोग ले सकते हैं, यह हमारा capacitance measurement के लिए आ जाता है, यह हमारा AC औगर DC दोनों measurement हम कर सकते हैं, यह हमारा small DC, अगर milli ampere में है, और यह अगर micro ampere में है, यह हमारा temperature measurement के लिए आता है, यहां आप देख सकते हैं कि अभी यह हमारा DC में Ampere का दिखा रहा है अब अगर हमें AC का मेजरमेंट करना है तो हम यह यलो बटन दबाएंगे तो देखें यहां पर यह आगए AC Ampere इसी तरह यह सेम केस इसमें जाएगा यह हमारे मेजरमेंट जो हम करते हैं अपना मल्टी मीटर से तो यह हमारे प्रॉप्स हैं यह हमारे दो लेट्स हैं लेट्स में मैक्सिमम 1000 वोल्ट को हम लोग इसका मेजरमेंट कर सकते हैं जैसा कि Whean जानते हु कि हमारी voltmeter जो रहती है वह वह मेशा आपको प्रैलल्ली connected रहती है ideal voltmeter और हमारे ideal voltmeter में जो अमारी resistance रहती है हम dobench 3 larger infinity लेते हैं यह क्यों लेती दें हैं क्योंकि आप जब भी देखिएगा तो resistance हमको अगर चाहिए। यह जब हम हम रीम्रेस्टेंस लेंगे बार 2008 इस पारट के दर्ट के द्रू जाएगे, सब्सक्रेवरे लेते हैं तो यह अफनी प्रेस्टेंस घॉइन साओ branch हो जाए अगर यह जाती है। जितनी मेरी साध्य जाती है औतनी अपर गर c ारी करेंट हो जाएगी इसकी वज़ीट से हमको प्योड यहां पर हम वॉल्ट果 backwards संक्राज मेरा अम्मईटर में आता है जब हम करेंड्रींस से हैं यहां पर रिजिस्टेंस मेरे अगर जीडू रहेगा करेंड मेरा आ इसे जी यहां पर ले合 quatro ए जा-ब वाले यहां लगाते हैं आपको वल्टेर्जाओ दरेलिये सलिए रहे हैं तब 09 के लिए regression के लिए dus लिए ले रहे हैं सिमिलर वे हम आपको यहां पर वोल्टिमीटर में लगाएंगे जब हमको वोल्टेज की रिडिंग लेनी रहेगी अब आये हम इसकी इंटर्नल सरक्ट तो अब हम समझते कि अंदर क्या फेनोमेना हो रहा है यह हमाने यहां पर आगे समझते हैं यहां पर आगे गया यहां पर आगे बढ़ते हैं तो फिर यहां से हम पहुंचते हैं अनलोग तो डिजिटल कर रहे हैं उसके वाद हम लोग डिकेट काउंटर क्या करता है कि यह हमारी एकुरेसी और सिंसिटिविटी को बढ़ा देता है यहां पर हम लोग डिजिटली रीडाउट कर गए अब आजाता है जब हम केस लेते हैं इसी का यहां पर आप देख सकते हैं यहां एसी सी कनेक्शन के लिए यहां यहां पर एसी है तो यहां पर जब हम इसको करेंगे इसी वोल्टेज आप देख सकते हैं तो यह अपना अटेनुवेटर के पास यह होता है यह हमारी जो अटेनुवेटर है कंपेंसेशन के साथ आती है इससे हम लोग जो अपना एसी वोल्टेज आई उसको हाई करके हम लोग पाउसते हैं हम जानते हैं क्योंकि यह डिजिटल मल्टिमीटर है यह डीसी में काम करता है तो डीसी में हमको आउट्वूट मिलती है तो इसकी वज़ज़ से हम एसी को र सब्सक्राइब होते हुए फिर डीजिटली रीडाउट कर जाते हैं इसको कितनी हमारी वोल्टेज आए सिमिलर्डी हम इसके ओम्स को जो मेजर करते हैं यह हमारे रेजिस्टेंस और कंटिन्यूटी के किस में करते हैं तो जो हम यहां पर ओम्स मेजर करेंगे यहां हमने ओम है तो सबसे हैं क्या करेंगे इसको ऑन करेंगे जिसका सींबॉल है ओम का कंड्यूटी की टेस्ट में लेकर जाएंगे इस लिए हम क्या करेंगे उसको लगा दिया है अब क्या करेंगे अब डी हम भी तुरी टे क्जिकल ने यलो पर्टन क्शिक करेंगे यह बजर कर सिम्बॉल आ रहा है जैसे हम सूप करेंगे यह कंडूरी इसका हम चलते हैं हमारे पर देख सकते हैं हमारे पर यह सॉकेट है और इसके सप्लाई आ रहे एक हमें चेक करना है क्योंकि तो इसको अब जैसे हम अ верх क्राहते हैं जैसे हम नेहीं दालते हैंThen जैसे दालते हैं यहां पर विडियो आ प्रेज्चाश्ठ ताफल है पोएंट्सथा जैसे हमने ओन किया जैसे हमने ओन किया यह आप देख सकते है रेट बटन अन हो गया है मिन्स यह AC है और 253 वोल्ट बाद इस चीजिए अगर हम इसको one करेंगे तो यह DC वेलू नहीं आई और उसका कतना भी नहीं है क्योंकि हम इसको बंकरेंगे तो इसको बंकरेंगे तो वह बैटल में रहता है तो यह देखना है कि हमारी 48 की बैटल मेंग है अब इसको प्लस को प्लस में हमाने समाना से जैसे ग्रेट करेंगे अभी हमने जैसे ग्रेट करते हैं तो यहां पर आपको किलो पिखाएगे इसका मतबले है स्कनीज करें है तो अभी हमने आपको दींचे दिखा दिया भीज़ने हैं कि हमने गोंने गहें ज कि बहुता है हमसीड कर सककते हैं द obsessed सकते हैं गारें कि अपम राइन का luôn प्रॉब हमेससे होना चाहिए प्रॉब हमेससे होने का मतलब क्या है जैसे मैं पहले पेपेश्पन किया है कि अगर माल जेए कि आपकी इंडर्ना रेजिटेंट्स क्योंकि मुझेटी मिंटर में करेंट सोर्स जो अगर वह आपकी पैरलील चली जाएगी तो आपका जो मेंग्जम करेंट है वह लो रेश्टेंट से आपको फ्लो कभी भी यहां ढॉल्स नहीं करना है और नहीं आपको कॉन को को सी तुफ यहां पर नहीं कर सकती है यह रहाप देखेंगे तो यहां Paर आपको तेंपर तर्वमिटर तो यह आपको रूम का टेंपरचर आपको इसे करके दिखाएंगा अल्टिमेटली यहां पर देखिए यहां पर आपका 20 डिग्री बढ़ रहा है और आपका बीजो टेंपरचर रूम का वह 24-23 जो यहां पर वह सो कर रहा है तो यह आपका मल्लीमेटर है इस तरह के सम्काम करत करना है यह को वह ध्यां से करना है लीट की टाइम भी आपको जब भी मिजर करोगे यहां प्ली कई कटाफ और होना चाहिए क्योंकि आप हाई वर्टे सब्सक्राइब कर सकते हैं इसे ज्यादा ना करें ठेक है अगर आपको लगता है यह यूज़पूल है तो लाइक किया स भाय केflower कि एक मन्हें का भी छूर्ट भीर्ट जन्सराख भी नो